नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना Dr Shivam Upadhyay आपके साथ फिर से जुड़ गया हूं एक नई वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में मैं आपसे चर्चा करूंगा वेरिकोज वेन के बारे में और आपको बताऊंगा कि ये क्या होता है, क्यों होता है, क्या कारण है इसके होने का और क्या कुछ इसकी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन होती है जिनको लेने से हमें बहुत ही अच्छा आराम देखने को मिलता है। साथ ही साथ दोस्तों इसी वीडियो में मैं आपको कुछ बताऊंगा प्रिवेंशन का तरीका और कैसे इसे हम प्राकृतिक चिकित्सा से कम कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, चलिए वीडियो अपनी शुरू करते हैं। दोस्तों वेरिकोज वेन, जैसा कि इसके नाम से ही इसके अर्थ का पता चलता है, वेरिकोज प्लस वेन। वेरिकोज का मतलब होता है इन्फ्लामेशन या स्वेलिंग और वेन होता है नसें। जब हमारे नसों में इन्फ्लामेशन या स्वेलिंग होती है, हमारी नसें उभरी हुई नजर आती हैं, तो ऐसी ही कंडीशन को हम वेरिकोज वेन कहते हैं। दोस्तों हमारे शरीर में कई तरीके की नलिकाएं पाई जाती हैं जिनके द्वारा हमारा रक्त संचार पूरा किया जाता है, हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन होता है। दोस्तों इनमें से प्रमुखता दो तरीके के होते हैं, एक होता है आर्टरीज और एक होता है वेन। फ्रेंड्स पहले अगर हमें समझना है वेरिकोज वेन तो हमें ये जान लेना जरूरी है कि आर्टरीज क्या होती हैं और वेन्स क्या होती हैं। दोस्तों पहले हम बात कर लेते हैं आर्टरीज के बारे में। आर्टरीज या धमनी वो नलिकाएं हैं जिनके द्वारा हमारे हार्ट से पंप किया हुआ ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे शरीर तक पहुंचाया जाता है। तो दोस्तों इसको हम आर्टरीज या धमनी कहते हैं। फ्रेंड्स बात करें वेन्स यानी कि शिराओं के बारे में, तो ये वो नलिकाएं होती हैं जो हमारे शरीर का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट तक पहुंचाती हैं। तो दोस्तों यही दोनों में अंतर होता है। दोस्तों ये जो नसें होती हैं इन्हें हम दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं इसके लोकेशन और विजिबिलिटी के आधार पे। पहली तो वो नसें होती हैं जो बहुत ज्यादा अंदर होती हैं, मांस के नीचे होती हैं और हमें दिखाई नहीं पड़ती। दोस्तों इसे डीप वेन कहते हैं। और दूसरी होती है superficial vein. Friends superficial vein just हमारी स्किन के नीचे पाई जाती है और हमें आसानी से दिखाई देती है। फ्रेंड्स इन्हीं सुपरफिशियल वेन के अंदर जो वॉल पाई जाती हैं, जब उनमें वीकनेस हो जाती है, वो अच्छे से काम नहीं कर पाती हैं, तो इनकी वजह से हमारा ब्लड जो होता है वो अच्छे से फ्लो नहीं कर पाता है, सर्कुलेट नहीं हो पाता है और ब्लड नीचे जमा होने लगता है हमारी वॉल्स के पास, क्योंकि वॉल्स हमारी डैमेज हो चुकी हैं। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में हमारी नसें उभरी हुई नजर आती हैं, इसी को हम वेरिकोज वेन कहते हैं। दोस्तों अभी तक मैंने जो बताया उसको सुनने के बाद आपके दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर हिट कर रहा होगा कि ऐसा क्या कारण है कि हमारे पैर में ही वेरिकोज वेन देखने को मिलता है ज्यादातर मामलों में, जबकि हमारे पूरे शरीर में वेन पाए जाते हैं। तो दोस्तों इसका कारण है ग्रेविटी यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल। दोस्तों आपने बचपन में पढ़ा होगा या सुना होगा कि ग्रेविटी हर चीज को अपनी तरफ खींचती है, नीचे की तरफ खींचती है, जबकि हमारे पैर के नसों को ऊपर की तरफ ब्लड को ले जाना होता है और हार्ट तक पहुंचाना होता है। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में जब भी हम बहुत ज्यादा खड़े रहते हैं या बहुत ज्यादा पैर लटका कर बैठते हैं, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं, तो हमारे वेन्स के अंदर जो वॉल्स होती हैं वो कमजोर होने लगती हैं और उसकी वजह से हमें ऐसी प्रॉब्लम ज्यादा देखने को मिलती है पैर के एरियाज में।
और जगहों पे ऐसा नहीं होता है, और जगहों पे आराम से ब्लड पहुंच जाता है हार्ट तक। यहाँ पे इन एरियाज में हमें ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत पड़ती है, इसी वजह से इस एरिया में हमें वेरिकोज वेन के मामले ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये था इसका ओवरव्यू। अब बात कर लेते हैं इसके कॉजेस के ऊपर, क्या कारण होता है, क्यों हमें ऐसे मामले ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों इसका मुख्य कारण जो होता है वो है हमारे नसों के वॉल्स की वीकनेस या उसमें डैमेजिंग। फ्रेंड्स, जब भी कभी हमारी नसों की वॉल्स वीक रहेगी या उसमें डैमेजिंग हमें देखने को मिलेगा तो हमें ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट होती दिखेगी। फ्रेंड्स, बात करें इसके कुछ अदर कॉजिंग फैक्टर की, तो अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे थुलथुले हैं, आप बहुत ज़्यादा पैर लटका कर बैठते हैं, आप बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक खड़े रहते हैं, आपकी उम्र ज़्यादा है, आपकी हाई बीपी की समस्या है, या आपके पास्ट में किसी को ऐसी प्रॉब्लम थी, जेनेटिकल हिस्ट्री है आपके साथ, आपको प्रेगनेंसी हो रखी है, या आपको बहुत ज़्यादा हार्मोन चेंज की समस्या है, तो अगर आपको ये सब प्रॉब्लम है या ये सब कंडीशन आपके साथ है तो आपको भी ऐसी समस्या आगे चलकर देखने को मिल सकती है। दोस्तों अब बात करें इसके सिम्टम्स के ऊपर, क्या सिम्टम हमें नजर आएगा या पेशेंट हमें आके क्या सिम्टम बताएगा। तो दोस्तों जब भी हम पेशेंट को एग्जामिन करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि उसकी जो नसें होंगी वो उभरी हुई हमें नजर आएंगी, नीली पड़ी नजर आएंगी। दोस्तों साथ ही साथ वो कंप्लेंट करेगा कि उसमें उसे दर्द हो रहा है, भारीपन महसूस हो रहा है, खुजली हो रही है, टपकन सा महसूस हो रहा है। तो दोस्तों ये सब लक्षण अगर उसमें प्रेजेंट है, नसें फूली हुई हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये वेरिकोज वेन की समस्या है। दोस्तों अब बात कर ले इसके डायग्नोसिस के ऊपर, कैसे इसे हम डायग्नोज कर सकते हैं या कैसे कोई डॉक्टर आपको डायग्नोज करते हैं। तो दोस्तों वेरिकोज वेन के ज्यादातर मामले फिजिकली एग्जामिनेशन से ही पता चल जाते हैं कि ये वेरिकोज वेन का केस है। फ्रेंड्स, इसके अतिरिक्त भी अगर कोई डाउट रहता है डॉक्टर के मन में तो वो आपको डुप्लेक्स यूएसजी करवा सकते हैं, उससे वो कंफर्म कर लेंगे कि आपको ऐसी प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके प्रिवेंशन के ऊपर, कैसे इसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं, कैसे इसको हम मैनेज कर सकते हैं और क्या कुछ इसकी प्राकृतिक चिकित्सा हो सकती है। तो दोस्तों अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक खड़े रहते हैं तो इसे आप अवॉइड करें। अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक पैर लटका कर बैठते हैं तो इसे भी बिल्कुल आप ना करें। फ्रेंड्स, आपको वर्कआउट करना चाहिए, वॉक करना चाहिए, साइकिलिंग करनी चाहिए, स्विमिंग करनी चाहिए, आपको योगा आसन का सहारा लेना चाहिए जैसे कि सर्वांग आसन, ताड़ आसन, उठकत आसन इत्यादि। फ्रेंड्स, अगर आपका जॉब कुछ ऐसा है जिसमें आपको लंबे टाइम तक खड़े रहना पड़ता है तो ऐसे में आप कंप्रेशन स्टॉकिंग का प्रयोग कीजिए, आप हेल्दी डाइट लीजिए, फाइबर रिच डाइट लीजिए, अपने हेल्दी वेट को मेंटेन कीजिए, आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लीजिए, स्मोकिंग वगैरह को छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स, इसके अतिरिक्त बात करें तो अगर आप जब भी सोने जाते हैं रात को तो अपने पैर को थोड़ा सा ऊंचा करके, चाहे वो तकिए से कीजिए चाहे वो किसी चीज़ से, हल्का सा ऊंचा करके तब सोइए, इससे अच्छा आपको आराम देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें हम बात करें कुछ घरेलू और प्राकृतिक चिकित्सा की, तो हमें इसमें मंजिष्ठा, ब्राह्मी और त्रिफला का प्रयोग करना चाहिए। फ्रेंड्स, हमें रेड़ी के तेल को गर्म करके इससे मालिश करना चाहिए जहाँ पे नसें हमारी उभरी हुई हैं।
अगर इससे भी आपको आराम नहीं मिलता है, ये सब जो मैंने चीज़ें प्रिवेंशन मैनेजमेंट आपको बताया है, इससे आपको आराम नहीं मिलता है, आपका केस बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुका है, तो ज़रूर आप अपने नज़दीकी प्राकृतिक चिकित्सक से संपर्क करके इसमें पंचकर्मा का सहारा ले सकते हैं और इसमें लीच थेरेपी का सहारा ले सकते हैं। दोस्तों डेली रूटीन में देखा जाता है कि पंचकर्मा और लीच थेरेपी ऐसे केसेस में बहुत ही अच्छा आराम दिलाते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के ऊपर। क्या होम्योपैथिक के मेडिसिन हैं जो कि बहुत ही अच्छा आराम दिलाती हैं ऐसे कंडीशन में। तो दोस्तों जो मैं मेडिसिन अपने पेशेंट में प्रिस्क्राइब करता हूं, अपने पेशेंट को देता रहता हूं, वो मैं आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों इसमें जो अपनी पहली मेडिसिन है वो है लैकेसिस 200। लैकेसिस 200 को आप केवल हफ्ते में एक खुराक लीजिए, सुबह सुबह 2 से 5 बूंद डायरेक्ट जुबान पे। दोस्तों इसमें अपनी अगली मेडिसिन है थूजा 200। थूजा 200 को आपको रोज सुबह सुबह लेना है, 2 से 5 बूंद डायरेक्ट जुबान पे। दोस्तों इसमें अपनी तीसरी जो दवा मैं यूज करता हूँ वो है पल्साटिला 30। पल्साटिला 30 को दोस्तों आप सुबह दोपहर शाम प्रयोग करें, इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स बात करें अपने अगली दवाई की, तो अपनी जो अगली दवाई है वो है फ्लोरिक एसिड या एसिड फ्लोर। फ्रेंड्स इसको भी हमें 30 पोटेंसी में लेना है, सुबह दोपहर शाम 2 से 5 बूंद डायरेक्ट जुबान पे। फ्रेंड्स अपनी अगली दवाई एक बायोकेमिक मेडिसिन है जो कि है calcarea fluor six X. Calcarea fluor six X को हमें छः छः गोली सुबह दोपहर शाम लेना है, हल्का गुनगुना पानी के साथ इसको हमें जीभ पे रख के चूस जाना है, फिर थोड़ा सा पानी हमें पी लेना है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो नेक्स्ट मेडिसिन एक मदर टिंचर कॉम्बिनेशन है जिसमें मैं 4 दवाइयां डालता हूँ। दोस्तों ये चारों दवाइयां हैं Aesculus mother tincture, Arnica mother tincture, Carduus mother tincture और हेमामेलिस मदर टिंचर। ये चारों ही मदर टिंचर आपको होम्योपैथिक फार्मेसी से लेकर आनी है, साथ ही साथ एक खाली फाइल लेके आपको आना है। फ्रेंड्स ये चारों ही दवाइयां आप बराबर बराबर मात्रा में मिला लें और इसको 10 बार शेक करके रख लें अच्छे से। फ्रेंड्स इसकी आपको 20 से 25 बूंद दिन में सुबह दोपहर शाम पीनी है। हल्का गुनगुना पानी के साथ पिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाकी आप नॉर्मल पानी में भी इसे पी सकते हैं। तो दोस्तों ये दवाइयाँ अगर आप लेते हैं तो इससे आपको बहुत ही अच्छा आराम देखने को मिलेगा ऐसे कंडीशन में। दोस्तों इन दवाइयों के अतिरिक्त बात करें कुछ सपोर्टिव होम्योपैथिक पेटेंट मेडिसिन की जो कि बहुत ही अच्छा काम करती है ऐसे केसेस में, तो दोस्तों रेकवेग की आर बयालीस नंबर ड्रॉप आप यूज कर सकते हैं, वीजल की डब्ल्यू एल चालीस नंबर आप ड्रॉप यूज कर सकते हैं, या न्यू लाइफ की आप 13 नंबर ड्रॉप यूज कर सकते हैं। दोस्तों तीनों ही दवाइयाँ बहुत अच्छी हैं और कॉम्बिनेशन इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा मिला हुआ है, तो दोस्तों इसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं। दोस्तों ये तो कुछ मेडिसिन है जिसको मैं रेगुलर यूज करता हूँ वेरिकोज वेन के केसेस में, जिससे मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों केवल यही दवाइयाँ नहीं है, इसके अतिरिक्त भी होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन आती हैं जिनको अगर हम एज पर द सिम्टम लेते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा आराम दिला सकती है। तो दोस्तों इसके अतिरिक्त कुछ दवाइयाँ होती हैं जो वो है कलकेरिया कार्ब, वाइपरा, Graphites, Zincum met, Melaphyllum, Mezereum, Paeonia, Silicea, Lycopodium etcetera. Friends, ये सब भी दवाइयाँ बहुत ही अच्छा काम करती हैं वेरिकोज वेन के केसेस में। तो दोस्तों ये सब दवाइयाँ भी आप कंसीडर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में आपको बताता हूँ, कोई भी दवा अपने मन से बिल्कुल भी मत लें, ज़रूर ही आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक चिकित्सक से संपर्क कर लें, फिर ही कोई दवाई लें। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबा लें, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोज़ आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे आपको किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।